हेलो दोस्तो मैं हूँ रमिस बोकोत्रा आप देख रहे है आर भी लोग्स यूट्यूब चैनल दोस्तो हमारे जो मेंचेनल रमिस बोकोत्रा है उसके कुसी दिन पहले वन मिलियन यानि 10 लाग कम्पलेट हुए है और आप सभी को पता है के जो 10 लाग पुरे होने पल यूट्य सभी को गोल्ड एवोट देता है तो हमारा पर गोल्ड एवोट हमें मिल गया है और कितने दिनों से यह देखने के लिए हम बहुत excited थे तो आज हमारे हाथ में आ गया है और यह रहा यूट्यूब सी और सुजन का लेटर और यह रहा यह स्टिकर है उसने सभी टेस्टिंग क इसा खरेगी ही बेज़ा है और सभी कंपलीट ही है तो हमेन निक्तर है और यह रहा हमारा मेन और तो इसको कुरियर में 12 दिन लग ग Harekin क्या कि यूज से से आता है तो कुरियर में ही, इसको रास्ते में 12 दिन लग ग गए इंडिया तीन दिन तो lakनिण रहा है कॉस्टम का औ किया है और एकदम बढ़िया और एकदम वो सिल्वर से तो ज्यादा बड़ा है और ज्यादा पारी है मेरे इसाब से साइद चार किलो वजन तो होगा है तो यह सिल्वर एवोड से तो ज्यादा पारी है इसका वेट मेरे इसाब से साइद चार किलो के आसपास होगा चार किलो क ही मेरे हिसाब से और शिल्वर थोड़ा इससे सोटा होता है शिल्वर भी आपको दिखाता हूँ ये रहा हमारा शिल्वर यह एक लाक होने पर देता है अब थोड़ी बदल गई है यह सिल्वर आये था तब गोल्ड भी ऐसा आता था अब इसी डिजैन में आता तो हमारे पांस दो एवोड होगे सिल्वर और गोल्ड तो गोल्ड को कितने दिनों से हम इंतजार करते थे और ये गोल्ड आप सबने इतना सपोर्ट दिया तो हमें गोल्ड मिला नहीं तो हमारे एक के लिए ये पूसिबल नहीं था आप आप सबी 10 लाख सब्सक्राइबर जो भी है अभी तो 10 लाख 15,000 हो गई पर आप सबी का ये है आप सबी ने सब्सक्राइबर किया तो ये हमें मिला इसलिए आप सबी का इसमें सपोर्ट है इसलिए ये एवोड हमारा एक का नहीं है आप सब का और हम सब का है ये एवोड और आप सबने इतना सपोर्ट हमारी चैनल को दिया तो ये और मेरे हिसाब स राजकोट एरिये में तो ये गोल्ड एवोड है नहीं मेरे हिसाब से एक जुनागट में है जो दवल भाई चैनल सलात है पोमेडी की दवल दो मडिया नाम की राजकोट में तो मेरे हिसाब से कोई गोल्ड एवोड तो है नहीं और हमारे गुजरात की बात करें तो टेक सेनल म उसका दूसरा एवोड है हमारा और राजकोट एरिये में तो मेरे इसाब से ये पहला एवोड है हमारा और एक धवल भाई के पांस से जुना अगट तो दोस्तो ये वीडियो आपको पसंद आये तो लाइक शेर करना ना भूले हमारी में चैनल रमस बोकोत्रा को सस्क्राइब करना ना भूले और यार भी लोग चैनल को पी सस्क्राइब करना ना भूले